Hello everyone, this is Pawan Sharma. थोड़ी देर पहले मैंने आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे एक जो है पोल पोस्ट किया है, जिसमें मैंने पूछा है कि क्या आपका 2022 सो फार प्रॉफिटेबल रहा। ये जो वीडियो आज हम बना रहे हैं ये बना रहे हैं नाइनटीन्थ ऑफ फरवरी को, तो मतलब ऑलमोस्ट हमारे पास अगर देखें तो 50 डेज निकल चुके हैं फ्रॉम this year. तो क्या ये हमारे लिए जो 50 डेज निकले हैं ये प्रॉफिटेबल रहे या नहीं रहे? आंसर जो है majority of you guys have said no. तो उसके पीछे का रीजन क्या है, चलिए जानते हैं। जो चार्ट आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये निफ्टी का चार्ट है, इसको मैं एज एग्जांपल यूज कर रहा हूं। बाकी जो है सारे स्टॉक्स भी ऐसे ही ट्रेड करते हैं। अगर हम इस निफ्टी के चार्ट को देखेंगे तो आपको यहाँ पे 2006 से देखेंगे, 2006 से पहले जो है थोड़ा सा आपको राइज मिला, उसके बाद एक ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे दो साल तक उसने पॉजिटिव रहा, फिर हमारे पास में करेक्शन आई, करेक्शन के बाद में ऑलमोस्ट जो है मोर देन वन ईयर ये रेंज बाउंड रहा, फिर राइज हुआ, फिर रेंज बाउंड रहा, फिर राइज हुआ, फिर रेंज बाउंड रहा, and once again a rise and the range bound market has just started. इसको कहा जाता है life cycle of market. Life cycle मतलब क्या होता है, मार्केट हमेशा ऐसे ग्रो नहीं करती, याद रखिएगा। मार्केट ग्रो करती है, फिर एक अपने आप को होल्ड करती है, फिर उसके बाद ग्रो करती है। अगर कोई नेगेटिव न्यूज हुआ तो करेक्ट होता है, फिर उसके बाद में होल्ड करके फिर राइज करती है, एंड सो ऑन। तो इस टाइम पे जो हमारे पास में लगातार जो 2020 से जो है जर्नी शुरू हुई थी वो काफी बड़ी जर्नी थी। उसके बाद में one two three four five six, almost six month से हम अब रेंज बाउंड ट्रेड कर रहे हैं। तो हमारी मार्केट जो है सिक्स मंथ से रेंज बाउंड है, इसीलिए आपको कुछ मंथ से प्रॉफिट नहीं हो रहा होगा। अगर आप सिर्फ इक्विटी ट्रेडर हैं, या तो आप जो है ऑन कॉस्ट चल रहे हैं, या फिर जो है आपका जो है थोड़ा बहुत लॉस थोड़ा बहुत प्रॉफिट चल रहा हो, लेकिन विजिबल कुछ नहीं दिख रहा। अब आप पॉसिबल तो है नहीं कि हम सारे के सारे स्टॉक्स को लेके चलें जो ग्रोथ वाले हैं। हमें मैक्सिमम क्या कर सकते हैं कि बेस्ट पॉसिबल स्टॉक्स को पिक कर सकते हैं फॉर our जो है प्रॉफिटेबिलिटी, लेकिन वो भी पॉसिबल नहीं होता कि मार्केट है, अगर ये मार्केट में नेगेटिव सेंटिमेंट्स है तो बाकी चीज भी कैरी कर जाएंगी। तो इस टाइम पे अगर इक्विटी ट्रेडर प्रॉफिट नहीं बना रहे हैं तो कौन बना रहे हैं? उसका आंसर है ऑप्शन ट्रेडर। इस टाइम पे ऑप्शन ट्रेडर प्रॉफिट बना रहे हैं और कोई नहीं बना रहा। जब मार्केट रेंज बाउंड होती है तो इक्विटी में तो कुछ हाथ लगता नहीं है, क्योंकि इक्विटी में हमारे पास एक ही पॉसिबिलिटी है कि मार्केट राइज करे तो हमारा प्रॉफिट आएगा, मार्केट रेंज बाउंड रहेगा तो we have to hold. लेकिन अगर मार्केट गिरता है तो या तो आपको जो है अपने स्टॉप लॉस पे एग्जिट कर देना चाहिए, जो सबसे अच्छा सेंसिबल डिसीजन होता है। अगर आप होल्ड करते हैं तो आप गलती करते हैं और उससे बड़ी गलती करेंगे उसको एवरेज करने में। एवरेज करना चाहिए, लेकिन कब करना चाहिए? जब स्टॉक फॉल करना रुके और आपको सारे के सारे इंडिकेशन प्रोवाइड करे कि अब स्टॉक राइज कर रहा है, तो होल्ड तो नहीं करना चाहिए। लेकिन चलिए आप चाहते हैं कि उसको होल्ड करना because of your capital and maybe you have hope, तो उसको एवरेज जब तक नहीं करना जब तक वो आपको वापस से राइज के सिग्नल ना दें। लेकिन ऑप्शन में क्या है, ऑप्शन में मार्केट राइज करेगी, राइज के साथ में एक आपको जो है कैप मिलेगी, दोनों कंडीशन में आपको प्रॉफिट मिलेगा। मार्केट फॉल करेगी तो भी मिलेगा, फॉल करके होल्ड कर लेगी तो भी मिलेगा, मार्केट कहीं नहीं जा रहा तो भी मिलेगा, मार्केट बहुत ज्यादा वॉलेटाइल है तो भी प्रॉफिट मिलेगा। तो इस टाइम जिस मार्केट में हम हैं फ्रॉम लास्ट सिक्स मंथ आप देखिए वॉलेटिलिटी कितनी ज्यादा है। और अब आप अपने आप को जो है लास्ट के चार से पांच वीक में देखिए, जब से मैंने आपको ये जो है ऑप्शन ट्रेड प्रोवाइड करना थ्रू शुरू किया है थ्रू Our Membership Program, आपको कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बनता जा रहा है। इस टाइम पे सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन ट्रेडर पैसा कमाएंगे, इक्विटी ट्रेडर नहीं कमाएंगे। तो हमें अपने आप को बाकी सेगमेंट के लिए भी प्रिपेयर करना चाहिए। हमारे पास कॉमोडिटी सेगमेंट भी है, उसको मैं रिकमेंड नहीं करता because वो और ज्यादा हाईली रिस्की है और पूरा दिन बैठने का जो है मेरा टेम्परामेंट नहीं है, इसीलिए मैं उसको बिल्कुल ट्रेड नहीं करता। लेकिन ऑप्शन में सबसे ज्यादा बेहतरीन जो है वो अपॉर्चुनिटी इस टाइम है पैसा कमाने की, because market कहीं नहीं जा रहा। तो आपको क्या करना चाहिए, मान लीजिए आपके पास पांच लाख रुपए हैं, आपने क्या किया, पांच लाख रुपए का आपका पोर्टफोलियो है। अब आप क्या करेंगे, इस पांच लाख के पोर्टफोलियो के साथ में आप कुछ जो है होल्ड करना चाहते हैं, होल्ड कीजिए, अपने ब्रोकर से बात करें और इसका कोलेटरल मिलेगा आपको। कोलेटरल में आपको लगभग अस्सी परसेंट मिल जाता है, तो आपको चार लाख रुपए मिल जाएंगे। तो पांच लाख रुपए आपके जो हैं पोर्टफोलियो में चल रहे हैं, जिसको आप होल्ड कर सकते हैं फॉर लॉन्गर ड्यूरेशन, दो चार पांच साल जो भी आपका टारगेट है होल्ड करने का, because market time लेती है एक राइज करने के बाद में अगली राइज के लिए, तो जब तक आपको होल्ड करना पड़ेगा। तो आपको क्या करना चाहिए, उस पैसे को ब्लॉक मत मानिए, आप उस पैसे को होल्ड कीजिए, आपका ब्रोकर आपको कोलेटरल प्रोवाइड करेगा और इस कोलेटरल को यूज कीजिए ऑप्शन ट्रेडिंग के लिए और इसको आप इनकम सोर्स बनाइए लगातार। तो आपको जो है ऑप्शंस को थॉरली समझना है, आपको ऑप्शंस को जब ट्रेड करना है तो ये बात समझनी है कि वो आपका पैसा वहां से आ रहा है जो आपका पोर्टफोलियो है, उसमें अगर दो सौ रुपए भी ऐड होते हैं चार लाख रुपए में से, अगर हजार रुपए भी ऐड होते हैं, वो आपके लिए प्रॉफिट ही होगा। तो ज्यादा लालच मत कीजिएगा क्योंकि ये आपका पैसा वैसे भी नहीं है, आपका पैसा तो ये है। तो इस पैसे से जितना भी आप जो है रिकवर कर सकते हैं, जितना भी आप उसको ग्रो कर सकते हैं, दैट इज ऑल एडिशनल। तो कोलेटरल में लालच ना करें, थोड़े छोटे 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 प्रॉफिट कमाते रहिए और इनकम जनरेट करते रहिए। दूसरी बात, अब आपको ये लगेगा कि हमारे पास में जो है बाय करके पैसा बनाएंगे, नहीं, बाय करके जिंदगी में कभी पैसा नहीं बनता। बाय को बोला जाता है गैम्बल।
जितने भी एफ आई आईज हैं वो गैम्बल नहीं करते हैं। इसका मतलब क्या है, 17,500 का कॉल बाय कर लीजिए पचास रुपए में और ये ग्रो करेगा अस्सी रुपए, सौ रुपए, दो सौ रुपए और फिर आप उसमें जो है प्रॉफिट कमा लेंगे। अरे यार ऐसा होता है क्या, ढाई हजार रुपए लगाएंगे और आप पांच हजार, छह हजार रुपए, आठ हजार रुपए निकाल लेंगे। कभी कभी चलता है, लेकिन हर रोज एफ आई इतने बड़ा बेवकूफ थोड़ा ना है जो आपको ऐसे पैसा कमाने देगा। वो इस पचास रुपए के लिए फाइट करेगा आपसे, वो आपको दो सौ रुपए तो कभी कभी दे देगा, लेकिन उसकी फाइट होती है फिफ्टी रुपीज से। तो अपने आप को जो है बड़े प्लेयर्स के साथ में जो है मैप कीजिए, वो कैसे काम करते हैं समझिए, उसके अकॉर्डिंगली आपको पैसा बनेगा। तो गैम्बल मत कीजिए, एक प्रॉपर जिसको आप कहते हैं रिस्क मैनेजमेंट कह लीजिए या प्रॉपर स्ट्रेटजी वर्ड जिसको बोलते हैं वो देखिए और उसी के अकॉर्डिंगली आप ट्रेड कीजिएगा। अगर ये चीज आप सब करते हैं, पहला इक्विटी में हमेशा मत सोचिएगा प्रॉफिट बनेगा, मार्केट रेंज बाउंड जा सकती है। सत्तर परसेंट साल में मार्केट रेंज बाउंड रहती है, उस टाइम आपका पैसा नहीं बनेगा और बड़ी मूव के बाद मार्केट रेंज बाउंड रहेगी अगले कुछ सालों के लिए, उसमें पैसा नहीं बनेगा। तो उस ड्यूरेशन में फाइट मत करें, अपने डिफरेंट सोर्स ऑफ इनकम जो वहां से जो है आइडेंटिफाई करें और आपका पैसे की पावर समझिए, आपका पैसा वेस्ट नहीं है जो आपका इक्विटी में डला है। अपने ब्रोकर से बात कीजिए, कोलेटरल लीजिएगा और आप ऑप्शन में ट्रेड करें, क्योंकि इस टाइम सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन ट्रेडर पैसा कमा रहे हैं। दूसरी बात, आपको लालच बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि जो पैसा आप लगा रहे हैं, जो आपने कोलेटरल लिया है, वो आपका on and above your capital है, उसको लूज मत कीजिएगा। ऑप्शन को सिर्फ और सिर्फ बाय कॉल और बाय पुट को मत समझिएगा, वो एक गैम्बल है, उसको बिल्कुल भी पैसा ग्रो करने के लिए इस्तेमाल मत कीजिएगा, जो है वो भी हाथ से चला जाएगा। थोड़ा सा कमाइए लेकिन सिक्योर कमाइए, और वो पॉसिबल है आपके थॉरली रिस्क मैनेजमेंट वाली स्ट्रेटजीज के अकॉर्डिंगली, मार्केट की कंडीशंस के अकॉर्डिंगली। उसके लिए आपको प्रॉपर नॉलेज लेना पड़ेगा अगर आपको Stock Market में सर्वाइव करना है। क्योंकि कभी-कभी क्या होगा, ऐसे आपको अभी चलिए दो साल आपका मार्केट बहुत, आपने 2020 में जो है एंटर किया, you are like one of the richest person right now. अगला दो साल क्या करेंगे, आपका पेशेंस लूज कर जाएंगे, धीरे-धीरे आप पैसा भी लूज कर जाएंगे। तो वो गलती मत कीजिएगा, आप अपने आप को समझिए कि अगली जर्नी हमारा जो है वॉलेटाइल रेंज बाउंड रह सकती है। और इस टाइम IT जो स्टॉक्स है वो ऑलमोस्ट जो है बबल की तरह खड़े हैं, फॉल किया तो बड़ा सा जो है आपको करेक्शन भी देखने को मिलेगा, जिससे आपके इक्विटी वाले पोर्टफोलियो में नेगेटिव में जाएगा। तो उस पैसे को यूटिलाइज करना शुरू करें for your options, and that is my advice. आगे की जर्नी आपके लिए बहुत प्रॉफिटेबल रहेगी, मजेदार रहेगी, इनकम सोर्स आपका जनरेट हो जाएगा एंड You will love trading in the market for even for 5-10 years also, because आपको थोड़ा थोड़ा करके पैसा बन रहा है। ओवरनाइट मत सोचिएगा, 2023 तक आज आपका कैपिटल इतना है, कल इतना मिलेगा। 5 लाख थे ना, तो अब 9 लाख आपको मिल गए। 9 लाख का कैपिटल कल को अगर आपका देखेंगे तो कम से कम 6-7 लाख रुपए आपके बने मिलेंगे एक साल के अंदर फ्रॉम दिस कैपिटल। उसकी पावर पहचानिए, सिर्फ लालच करेंगे तो जो हाथ में है वो भी चला जाएगा। So that's my advice guys, and hope you will be getting profitable journey ahead.